सन्जे सिंग् ने कैप्टन अमरिंदर सिंग ते निशाना साध्या थे कहा एक एना नुबादला खिलाफ जाफ़िर मजीथिया खिलाफ चोण मैदान विच उतरना चाहिदा सी कैप्टन न ऐना खिलाफ चोणा दे मैदान विच उतर देता मुकाबला असली हुन दा इसे दिनाल ही संजे सिंग ने बादलां दे थां थां उते लगे पोस्टर्स बारे चोन कमिशन नो त्यान देन दी काल कहिया ते पंजाब निया चोना नू लेके आप खिलाफ आए सर वेखर नतीजया नू वी ओनाने खलत दस्या निवेदन करना चाहता हूँ कैप्टन अमरिंदर सिंग जी से जो अपने आपको पंजाब का सेर कहते हैं कि अगर वो बादलों की गुंडा गर्दी से लड़ना चाहते हैं अगर वो बादलों के माफिया राज से लड़ना चाहते हैं अगर वो ड्रग माफियाओं को जवाब देना चाहते हैं तो वो अरबिंद केजरिवाल को बार-बार बुला रहे हैं मेरा उनको सुझाओ है कि आपको अगर चुनाव लड़ना है कैप्टन अमरिंदर जी तो जाके जलालाबास से लड़िये मजीठा से लड़िये वहां हिम्मत सिंग सेरगिल और विक्रम जी सिंग आप जाके प्रकास सिंग बादल से लड़िये लंबी में ये तीन बड़े दागदार चेहरे हैं जो बंजाब की बरबादी के कारण हैं अगर कैप्टन अमरिंदर बादलों से लड़ रहे हैं तो इन में से किसी एक के खिलाफ चुनाव लड़के दिखाएं वरना वो अपन पार्टी दिल्ली की पार्टी है लेकिन पूरी की पूरी कांग्रेस पार्टी सारा प्रचार छोड़कर पिछले दो महीने से दिल्ली के अंदर दस जंपत में नतमस्तक है सोन्या गांदी और राहुल गांदी तो छोड़िये प्रसांत की सोर तक की चमचागिरी करने में दो हिंदी के टीवी चैनल्स ने एक एक दिन के अंतराल पे अपना ओपीनियन पोल दिखाया पहला एबीपी न्यूज चैनल का आया जिसमें पता नहीं कि साधार पर अकाली दल को नंबर एक दिखा दिया दो नंबर पे कांग्रेस दिखा दिया तीसरे पे आमादमी पार्टी दिखा दिया ठीक दूसरे दिन आज तक का एक सर्वे आया जिसमें कांग्रेस को नंबर एक दिखा दिया आम आदमी पार्टी को नमबर 2 दिखा दिया, अकाली दल को नमबर 3 पे दिखा दिया, ये सर्वे कामेडी सरकस बन गए हैं, ये सर्वे जनता के बीच में हसी और मजात का कारण बन गए हैं, क्योंकि इनी टीवी चैनल्स ने 2013 में आम आदमी पार्टी को 6 सीट दी थी, हमारी आई 28 सीट, इन्होंने 2015 में हमको दी थी 18 सीट, 28 सीट, 34 सीट अलग-अलग सर्वे में